अब आप टीचर हैं तो क्लास के साथ अटेंडेंस, टाइम टेबल, टेस्ट वगैरह पे टाइम तो देना ही होगा ना। जरूरी नहीं है, क्योंकि Teachmint बनाता है आपकी क्लास को असली डिजिटल और ऑटोमेट कर देता है ये सारे काम। इसलिए तो कहते हैं कि Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint।
तो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Baan Education में। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं Jawahar Navodaya Vidyalaya Class 9 के मैथ के एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है Volume and Surface Area। और मैं आपको बता दूं कि ये, ये जो हमारा chapter Volume and Surface Area है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो हमारे एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए ये जो चैप्टर है वो हमारा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम अपने चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, यानी कि Volume and Surface Area को स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारा वीडियो होने जा रहा है ये वीडियो हमारा Volume and Surface Area का पार्ट 2 होने जा रहा है। तो सबसे पहले अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो पार्ट 1 देख लीजिए। तो मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे Jawahar Navodaya Vidyalaya से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट के वीडियो मिल जाएंगे और सारे सब्जेक्ट के स्टडी मटेरियल भी मिल जाएंगे। तो चलिए हम अपने चैप्टर को फाइनली स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा Topic है Volume of cylinder and cube। और मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर आपने Volume of three D figure का पार्ट 1 नहीं देखा है तो आप जाके देख लीजिए, जिसमें मैं आपको क्या पढ़ाया हूं, जिसमें मैं आपको पढ़ाया हूं volume of cube and cuboid. तो सबसे पहले हम जान लेते हैं, यहाँ पे सबसे पहले हम पढ़ेंगे सिलेंडर, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ, यहाँ पे सिलेंडर जो है हमारा वर्ड, इसका मतलब क्या होता है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, और right circular cylinder is a solid और hollow body with a circular end of the equal areas radius at the joining their centre perpendicular to the. अब ये क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको ये जो इमेज देख रहे हैं ना, ये इमेज है हमारा एक किसका, ये जो इमेज है ये हमारा एक सिलेंडर का। और सिलेंडर का देखिएगा कि ऊपर क्या है, ऊपर आपको एक सर्कुलर एंड दिखेगा और नीचे भी आपको एक सर्कुलर एंड दिखेगा। और ये दोनों सर्कुलर एंड का जो रेडियस होता है वो आर होता है और इसका भी आर होता है। और इनका एक पर्टिकुलर लेंथ भी होता है जिसको हम एच बोलते हैं, हाइट जिसको हम बोलते हैं। अब यहाँ पे आगे का जो हम हमारा टर्म है, this is called axis of cylinder, the length of the axis is called the height of the cylinder. अब देखिए एक्सिस क्या होता है, तो ये जो दोनों पॉइंट आप देख रहे हैं ना, ये जो दोनों पॉइंट है इसको हम बोलते हैं एक्सिस, यानी कि बीच वाला पार्ट। और यहाँ पे एक्सिस, पहला एक्सिस से दूसरा एक्सिस पे अगर आप एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये क्या क्या कहलाता है, ये जो है हमारा वो हाइट कहलाता है। तो आपको समझ में आ गया कि एक्सिस क्या हो रहा है और यहाँ पे हाइट क्या हो रहा है। अब देखिए, और सिलेंडर हैज 3 सरफेस, कोई भी सिलेंडर के पास 3 सरफेस होता है, एक टॉप सरफेस होता है, एक बॉटम सरफेस होता है और एक जो होता है कर्व्ड सरफेस होता है। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं, अब देखिए अगर मान लीजिए ये हमारा एक सिलेंडर है, इस सिलेंडर को अगर आप अलग अलग पार्ट में डिवाइड कीजिएगा, अलग अलग पार्ट में आप डिवाइड कीजिएगा तो आपको तीन सरफेस मिलने वाले हैं। एक आपको ये सरफेस मिलने वाला है, दूसरा आपको ये सरफेस मिलने वाला है और तीसरा जो है वो आपको ये सरफेस मिलने वाला है। तो सिलेंडर जो है वो हमारा मेनली तीन सरफेस से बना हुआ है, तीन थी तीन चीज से बना हुआ है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि सिलेंडर के पास कितने सरफेस होते हैं, तीन सरफेस होते हैं। अब हम जान लेते हैं फॉर्मूला के बारे में। अब मैं आपको बता दूं ना, ये जो भी फॉर्मूला आपको दिखेंगे ये सारे फॉर्मूले जो है, ये सारे फॉर्मूला आपको याद करने वाले हैं, सारे फॉर्मूले आपको याद करने हैं। और कुछ ऐसे फॉर्मूले हैं जो मैं आपको यहाँ पे पिक्चर की हेल्प से बताऊंगा तो आपको वो दिमाग में खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। तो चलिए हम पहला फॉर्मूला देख लेते हैं। तो पहला फॉर्मूला हमारा हमारा वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का क्या फॉर्मूला था? तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का होता है area of base multiply height. तो एरिया ऑफ बेस मतलब कि ये वाला जो बेस देख रहे हैं ना, इसका एरिया और हाइट को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वो क्या हो जाए हो जाएगा, तो वो जो हो जाता है वो हमारा हो जाता है volume of volume of cylinder. अब देखिए एरिया ऑफ बेस यानी कि एरिया ऑफ बेस, तो एक बेस का एरिया क्या होता है, तो बेस का एरिया होता है हमारा पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पे देखिए area of base pi r square और यहाँ पे हाइट, तो पाई आर स्क्वायर एच जो है हमारा क्या हो चुका है, यहाँ पे ये जो है हमारा वो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आ चुका है। अब देखिए curved surface area, curved surface area, तो कर्व्ड Surface Area मतलब कि टॉप ये वाला पार्ट, टॉप वाला पार्ट और नीचे वाले पार्ट को अगर हम हटा दें तो ये जो हमारा बीच वाला पार्ट है इसको हम बोलते हैं, इसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, कर्व्ड सरफेस निकालते हैं। तो curved surface area two pi r h जो है वो हमारा फॉर्मूला होता है। हम टॉप वाला पार्ट हटा देते हैं कभी भी कर्व्ड Surface Area में और बॉटम वाला पार्ट हटा देते हैं। तो यहाँ पे आपको मालूम चलेगा कि ये क्या है, ये जो हमारा two pi r h curved surface area हो गया, क्या कर्व्ड Surface Area. अब देखिए टोटल Surface Area, तो टोटल Surface Area मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको तीन सरफेस आपको दिख रहे होंगे, पहला ये सरफेस है, दूसरा ये सरफेस है और तीसरा ये सरफेस है। तो ये पहला वाला सरफेस का क्या फॉर्मूला होता है, पाई आर स्क्वायर, और इसका टू पाई आर एच और पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ पे इन तीनों को ऐड कीजिएगा तो टोटल सरफेस, टोटल मतलब कि सभी सरफेस का एरिया। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा क्या होगा, two pi r h, two two pi r h हमारा ये हो गया, और दोनों दोनों जो हमारा ऊपर सर्कुलर एंड है उसका तो टू पाई आर स्क्वायर, यानी कि दो सर्कुलर एंड है ना, तो इसको अगर आप कीजिएगा तो ये वाला जो फॉर्मूला है two pi r h plus r, तो ये जो फॉर्मूला है वो हमारा बनने वाला है। तो आपको क्या करने हैं, आपको ये फॉर्मूले याद करने हैं, ये फॉर्मूले याद करने हैं, ये फॉर्मूले याद करने हैं। अब आप देखिए अगर आपको कर्व Surface Area समझ में आ गया होगा और ये ऊपर नीचे वाला को जो सर्कुलर एंड है ये समझ में आ गया होगा तो क्या होगा, आप बहुत ही ज्यादा आसानी से टोटल Surface Area निकाल लीजिएगा। अब बहुत सारे बच्चे को लग रहा होगा कि ये पाई आर स्क्वायर क्यों हुआ, तो देखिए किसी भी सर्कल का जो एरिया का फॉर्मूला होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है। अब ये सर्कल है, थोड़ा सा टेढ़ा है, इस पे आपको ध्यान नहीं देना है, मैं आपको बस समझाने के लिए कोशिश किया हूं। तो pi r square, pi r square plus two pi r h आप अगर कीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा, ये वाला जो फॉर्मूला है वो आपको मिलने वाला है। तो कर्व Surface Area आपको समझ में आ गया होगा, टोटल Surface Area भी आपको समझ में आ गया होगा, और यहाँ पे volume of cylinder, area of base, यानी कि बेस का एरिया क्या होता है भाई साहब, पाई आर स्क्वायर और हाइट, तो पाई आर स्क्वायर और एच हाइट से हमारा हो चुका है। अब देखिए हॉलो सिलेंडर, अब ये हॉलो सिलेंडर क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो मैं आपको बता दूं कि अगर किसी बड़े सिलेंडर में अगर हम छोटा सा सिलेंडर अगर पुट कर देते तो उसको हम बोलते हैं हॉलो सिलेंडर। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको ना दो सिलेंडर दिख रहा होगा, मैं आपको बताने का कोशिश कर रहा हूँ। एक हमारा ये सिलेंडर है जिसको मैं क्या करता हूँ, एक जो है ये सिलेंडर है, मैं इसको पीला कर देता हूँ ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। ये एक सिलेंडर है पीला वाला, आपको समझ में आ जाना चाहिए, पीला वाला हमारा एक सिलेंडर है। अब देखिए, अब ये पीला वाला सिलेंडर यानी कि जो छोटा वाला सिलेंडर है उसका जो रेडियस है छोटा आ रहा है। अब उसके बाद देखिएगा आपको एक और सिलेंडर दिख रहा होगा, एक सिलेंडर है बड़ा वाला सिलेंडर, ये जो आप देख रहे हैं ना ये हमारा हो गया बड़ा वाला सिलेंडर। हॉलो मतलब कि सिलेंडर का जो बीच वाला पार्ट होगा ना वो हमारा क्या होगा, खाली होगा। ये आपको समझ में आना चाहिए कि हॉलो सिलेंडर का मतलब क्या होता है, ऐसा सिलेंडर जो बीच से हमारा खाली है, हॉलो फिगर। अब देखिए यहाँ पे आपको ये सारा चीज समझ में आ, आ जाना चाहिए। देखिए छोटा वाला सिलेंडर का रेडियस जो है हमारा वो क्या है, छोटा वाला सिलेंडर का जो रेडियस है वो छोटा आ रहा है, अब बड़ा वाला सिलेंडर का जो रेडियस है वो हमारा बड़ा आ रहा है। ये आपको समझ में आ जाना चाहिए। मान लीजिए हम क्या किए, एक ये हमारा सिलेंडर हो गया, मैं आपको सिंपल तरीका से बता रहा हूँ, एक ये सिलेंडर होगा और इसी के अंदर हम एक और सिलेंडर डाल दिए, तो इसी को हम बोलते हैं हॉलो सिलेंडर। तो यहाँ पे आपको ये सारा चीज समझ में आ गया होगा। अब हॉलो सिलेंडर का भी फॉर्मूला आपको याद रखने हैं। अब बहुत ही ज्यादा आसान फॉर्मूले हैं, बहुत ही थोड़ा सा अगर आप दिमाग लगेगा तो ये जो फॉर्मूला है वो आपसे आसानी से याद हो जाएगा। तो सबसे पहले जो हमारा आ रहा है, तो सबसे पहले हमारा क्या आ रहा है वो देखिए, तो सबसे पहले हमारा आ रहा है वॉल्यूम ऑफ हॉलो सिलेंडर, यानी कि ये जो बीच वाला खाली पार्ट है इसका वॉल्यूम कितना होगा। तो सबसे पहले देखें जो बड़ा बड़ा सिलेंडर है उसका वॉल्यूम में से अगर हम छोटा वाला सिलेंडर का वॉल्यूम माइनस कर देंगे तो वो हमारा वॉल्यूम ऑफ हॉलो सिलेंडर, यानी कि ये जो बीच वाला पार्ट देख रहे हैं ना, ये जो बीच वाला पार्ट है, बीच वाला का मैं बात कर रहा हूँ, ये जो बीच वाला पार्ट है इसका वॉल्यूम निकल जाएगा। अब यहाँ पे ये कैसे निकलेगा, तो देखिए pi r r square minus h square. अब यहाँ पे आप आउटर सिलेंडर का और इनर सिलेंडर का फॉर्मूला पुट कीजिएगा तो हमारे पास ये फॉर्मूला आ रहा है। अब देखिए कर्व Surface Area, तो कर्व Surface Area कैसे निकलेगा, curve surface area of outer surface, outer surface का कर्व Surface Area और साथ ही साथ इनर सरफेस का curve surface area, two pi r और टू पाई एच और प्लस आर प्लस ये, ये फॉर्मूला आपको लगा देना है, फिर ये जो सारा चीज है वो आपको समझ में आ गया। अब देखिए टोटल Surface Area, the curve surface area plus both the bottom and top surface area, तो ये आप फॉर्मूला लगा दीजिएगा तो ये जो है वो आपसे बहुत ही ज्यादा आसानी से समझ में आ जाएगा, आप आसानी से बना सकते हैं। अब ये देखिए जो भी मैं आपको फॉर्मूला बताऊं ना, ये सारे फॉर्मूला आपको रटने हैं, अगर आप नहीं रटिएगा तो मैं आपको बता दूं कि आपसे एक भी क्वेश्चन नहीं बनने वाला है। और जो समझाने वाला चीज है वो मैं तो आपको समझाने का काम कर ही रहा हूँ, मैं यहाँ पे जो हॉलो वाला पार्ट है वो मैं आपको समझाने का कोशिश किया हूँ। तो कुछ नहीं करना है, बहुत ही ज्यादा आसान है, आप इसको बना सकते हैं। अब देखिए अब हम जान लेते क्या है, तो अब है हमारा राइट सर्कुलर कोन। अब ये राइट सर्कुलर कोन और क्या होता है, तो देखिए 90 डिग्री को हम बोलते हैं राइट। अब देखिए right circular cone is a solid, और hollow body with round base and pointed top. अब यहाँ पे देखिए, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये आप जो इमेज देख रहे हैं ये हमारा क्या है, ये जो इमेज देख रहे हैं ये हमारा कोन का इमेज है। अब यहाँ पे देखिए इसका जो बॉटम वाला पार्ट है ये क्या है, ये ये जो बॉटम वाला पार्ट देख रहे हैं, ये जो हमारा बॉटम वाला पार्ट है ये सर्कुलर है, और इसका जो एंड है, ऊपर वाला एंड आप देख रहे हैं ये पॉइंटेड है। तो इसी को हम बोलते हैं right circular cone. It is formed by the rotation of right angle triangle around its side. अब देखिए अगर हम एक राइट एंगल ट्रायंगल को मान लीजिए, अगर हम एक राइट एंगल ट्रायंगल को अगर हम घुमाएंगे तो ये जो पिक्चर है वो हमारा बनने वाला है। अब मैं आपको बता देता हूं एक दो चीज जो आपको समझ में आने चाहिए। तो देखिए कोन का भी हमारा एक रेडियस होता है, कोन का हाइट होता है, और ये ये जो आप देख रहे हैं ना, ये जो स्लाइट टाइप का हाइट है, इस, इसको हम क्या बोलते हैं, स्लाइट हाइट बोलते हैं। मतलब कि टेढ़ा वाला हाइट को हम एल से डिनोट करते हैं, टेढ़ा वाले हाइट को हम एल से डिनोट करते हैं, और जो असली हाइट होता है उसको हम एस से डिनोट करते हैं। और इसके पास क्या होता है भाई साहब, इसके पास जो होते हैं वो रेडियस होते हैं। अब इसके फॉर्मूले भी बता देते हैं। तो इसके फॉर्मूले होते हैं वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ कोन का क्या होता है, pi one by three pi r square h, one by three pi r square h. अब यहाँ पे देखिए मैं आपको बता दूं कि क्या होता है वन बाई थ्री। अब वन बाई थ्री, और मैं आपको बताया था कि सिलेंडर का, सिलेंडर का वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, सिलेंडर का पाई आर स्क्वायर एच। तो कुछ नहीं, सिलेंडर का वन थर्ड जो हमारा वॉल्यूम होगा वो कोन का, मतलब कि आप कोन का वॉल्यूम होगा। तो आप आसानी तरीका से निकाल सकते हैं कि कुछ नहीं, वन थर्ड आपको लगा देना। अब देखिए मैं आपको बता दूं कि स्लैंट हाइट, ये जो टेढ़ा वाला हाइट है ये कैसे निकलता है। तो देखिए स्लैंट हाइट यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा एक न, एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाना है ना, ये हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल बना रहा है, क्या है ये जो है हमारा वो एक राइट एंगल ट्रायंगल बना रहा है। तो हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि formula r square minus plus h square, slant height का formula r square plus h square. आपको मालूम है ये हमारा क्या कर रहा है, ये जो अभी बन रहा है ना, ये हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, और राइट एंगल ट्रायंगल का ये जो हाइपोटेनस वाला पार्ट है इसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, आपको मालूम है फॉर्मूला, वही फॉर्मूला हम लगा रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए कर्व Surface Area, तो इसका कर्व Surface Area का फॉर्मूला क्या होता है, तो सबसे पहले आपको ये निकालने आना चाहिए curve surface area, pi r l, pi r l, तो पाई आर और एल ये वाला आपको निकालना पड़ेगा। अब आगे हमारा टोटल Surface Area, तो pi r, pi r l plus r, तो टोटल Surface Area आप इसका निकाल लीजिए। अभी जो भी चीज मैं आपको बताया ना, जो समझाने वाला चीज है मैं आपको समझा दिया, जो भी समझाने वाला थिंग्स था मैं आपको समझा दिया, ताकि आपको कुछ फॉर्मूले याद करने में अच्छे लगे, आपको आसानी मिल सके, और साथ ही साथ कुछ जो है वो आपको अगर क्वेश्चन घुमा के दे दे तब भी आप इसको बना सकें। अब हम क्या करते हैं, कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं, बहुत ही ज्यादा आसान टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो हम कर लेते हैं question. Find the volume, curve surface area and total surface area for cylinder with diameter 14 centimetre and height 80 centimetre. अब हमारे पास एक क्या है, हमें एक सिलेंडर का क्या करना है, हमें एक सिलेंडर का वॉल्यूम निकालना है, कर्व Surface Area निकालना है, टोटल Surface Area निकालना है, जिसका डायमीटर जो है वो हमारा कितना है 14 सेंटीमीटर और हाइट जो है वो कितना होता है, हाइट जो होता है वो हमारा 80 सेंटीमीटर है। तो सबसे पहले आपको मालूम है कि वॉल्यूम निकालने के लिए या किसी भी चीज निकालने के लिए आपको रेडियस मालूम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या दिया गया है, यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा तो आपके पास डायमीटर दिया गया है। डायमीटर आपका कितना है, डायमीटर डायमीटर 14 है और हाइट जो है वो 80 है। तो डायमीटर को हम क्या करेंगे, रेडियस में चेंज करेंगे। तो डायमीटर जो हो, रेडियस जो होता है वो डायमीटर का हाफ होता है। तो डायमीटर 14 है तो इसका हाफ जो होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा। तो 7 सेंटीमीटर हमारा क्या हो चुका है, रेडियस हो चुका है। अब देखिए हाइट हमारा कितना है, तो हाइट जो है वो हमारा 80 सेंटीमीटर का हो गया। अब आपको मालूम है कि वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर ए सिलेंडर का। तो देखिए पाई के जगह हम क्या रखेंगे, बाईस बटा सात। अब देखिए पाई का वैल्यू बाईस बटा सात ही होता है। अब देखिए आर के जगह आर स्क्वायर मतलब कि दो बार रेडियस को मल्टीप्लाई करेंगे तो सात को मल्टीप्लाई किए, और यहाँ पे यहाँ पे है मल्टीप्लाई हाइट। अब हम हाइट को मल्टीप्लाई कर दिए 80। अब देखिए सेवन सेवन हमारा कट दिया, तो अब आप इसको अगर मल्टीप्लाई कीजिएगा twenty two multiply seven multiply eighty कीजिएगा तो आपको क्या मिलने वाला है, तो आपको मिलने वाला है बारह हजार तीन सौ बीस जो है सेंटीमीटर जो है वो आपको क्या मिलेगा, ये जो है वो आपका वॉल्यूम मिल जाएगा। अब देखिए अब हम जान लेते हैं Curve Surface Area. तो Curve Surface Area को हम सिम, सिंपल फॉर्म में सी एस लिखते हैं, Curve Surface Area. तो Curve Surface Area का फॉर्मूला क्या होता है, two pi R H, two pi R H. मैं यहाँ पे आपको बताया था, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये जो सारा फॉर्मूला है वो फिर से बता देता हूँ। देखिए volume of cylinder pi r square h, curve surface area two pi r h, और टू पाई आर एच में अगर हम दोनों बेस का अगर एरिया ऐड कर देंगे तो टोटल Surface Area निकल जाएगा। तो यहाँ पे हम कहाँ तक पहुंच गए थे, तो क्वेश्चन में टू पाई आर एच, तो टू के जगह हम टू रखेंगे, पाई के जगह हम बाईस बटा सात रख देंगे, और आर के जगह हम सात रखेंगे, और एच के जगह हम अस्सी रखेंगे। सात सात कटेगा तो ये जो हो गया वो हमारा चौवालीस, सॉरी बाईस गुने दो, बाईस गुने दो चौवालीस गुने अस्सी, और चौवालीस गुने अगर अस्सी आप कीजिएगा तो आपको क्या मिलने वाला है, तीन हजार पाँच सौ बीस जो है वो आपको लगभग मिलने वाला। तो ये आपके क्या हो चुका है, यहाँ पे आपको वॉल्यूम भी निकल गया। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, रेड, देखिए यहाँ पे आपको वॉल्यूम भी निकल गया और यहाँ पे आपको Curve Surface Area भी निकल गया। अब आप टोटल Surface Area भी निकाल सकते हैं फॉर्मूला पुट करके। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, ये बहुत ही ज्यादा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भी है। क्वेश्चन हम हमारा बोला है, a pillar forty centimetre, 14 centimetre in diameter is 5 metre high, how much material was used to construct it. तो कभी भी आपसे पूछे देगा ना कि किसी भी चीज को बनाने में कितना मटेरियल का यूज होगा, मतलब कि आपसे वॉल्यूम पूछ रहा है। एक पिलर है जिसका डायमीटर जो है वो 14 सेंटीमीटर है और उसका जो बे हाइट है वो हमारा कितना है, वो जो है वो हमारा 5 सेंटीमीटर है। अब यहाँ पे इस पिक्चर की हेल्प से समझ सकते हैं आप ये जो सारा चीज है वो। अब यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा कि ये हमारा एक पिलर है, मान लीजिए इसका जो डायमीटर है डायमीटर मैं इस, इसका मान लीजिए डायमीटर जो हो गया, डायमीटर इसका कितना है 14, तो रेडियस इसका कितना होगा 7 सेंटीमीटर जो है वो इसका रेडियस हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए इसका जो हाइट है वो हमारा 5 मीटर है, हाइट जो है 5 मीटर, यानी कि ये जो है वो हमारा हाइट कितना हो जाएगा, तो हाइट जो है हमारा वो 500 सेंटीमीटर। यहाँ पे देखिए डायमीटर, डायमीटर हमारा कितना है 14 सेंटीमीटर, तो डायमीटर को हम क्या करेंगे रेडियस में कन्वर्ट करेंगे, तो रेडियस डायमीटर का हाफ होता है, तो ये हमारा 7 सेंटीमीटर होगा। अब यहाँ पे देखिए हाइट जो है हमारा वो 5 मीटर है, तो 5 मीटर जो है वो 500 सेंटीमीटर के बराबर होता है। अब आपसे पूछ रहा है ना कि इसको बनाने में कितना मटेरियल यूज हुआ होगा, तो आपसे कुछ नहीं पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है वॉल्यूम। तो वॉल्यूम का क्या क्या फॉर्मूला होता है, पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई की जगह बाईस बटा सात, रेडियस की जगह सेवन मल्टीप्लाई सेवन और हाइट की जगह 500। अब यहाँ पे देखिए ये सेवन से ये कट गया और यहाँ पे आपको ये क्या हो गया, तो अब आप इन सारे को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको क्या मिलने वाला है, 77,000 मिलने वाला है, लेकिन आपको आंसर नहीं दिख रहा होगा। तो 77,000 को हम ऐसे लिख सकते हैं, 77 multiply ten to the power three, ten to the power three लिख सकते हैं कि कैसे देखें, 77 मल्टीप्लाई 77 को अगर हम 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 77,000 मिलेगा ना, तो कुछ नहीं, 77 multiply ten to the power three, तो यहाँ पे हम आंसर जो है हमारा वो बी जो है वो हमारा आंसर आ गया। तो ये जो सारा क्वेश्चन है वो आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, ये बहुत ही ज्यादा अच्छा क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं कि बहुत ही ज्यादा अच्छा क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन हमारा क्या बोला है, अब हम देख लेते हैं। The diameter of a load roller is 84 centimetre and its length is and its length is 120। It take 5 complete revolution to move once over the level of ground. Find the area of playground in square centimeter. अब यहाँ पे ये जो हमसे पूछ रहा है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा क्वेश्चन है। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन क्या बोला है उसको आप समझिए। एक रोलर है जिसका जो डायमीटर है वो कितना है 84 और उसका जो लेंथ है वो कितना है, लेंथ यानी कि हाइट यहाँ पे 120। अब देखिए, अब ये एक मान लीजिए ग्राउंड है, इस पे क्या चल रहा है, रोलर चल रहा है। अब रोलर का जो हमारा डायमीटर है वो कितना है 84, तो इसका रेडियस कितना हो जाएगा, तो रेडियस जो है वो इसका 42 होगा। तो मैं क्या करूं, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ रेडियस कंस्ट्रक्ट कर देता हूँ। तो रेडियस मान लीजिए इसका जो रेडियस है वो 42 रेडियस है। अब यहाँ पे देखिए इसका जो हाइट है वो कितना है 120, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हाइट जो है वो 120 है। अब हमसे पूछ रहा है कि ये क्या कर रहा है, इसको प्लेन कर रहा है, कोई भी काम कर रहा है, तो इसको पाँच सौ, 500 बार, बार अगर हम इस रोलर को घुमाएंगे तो ये पूरा एरिया कवर हो जाएगा। तो हम इसको कैसे करेंगे, मतलब कि पूरा हमसे पूछ रहा है कि ये जो पूरा ग्रीन वाला पार्ट देख रहे हैं इसका एरिया। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए ये रोलर का हम कर्व Surface Area निकाल लेंगे, मतलब कि ये जो रोलर है वो एक बार में कितना एरिया कवर कर रहा है, ये जो रोलर है वो एक बार में कितना एरिया कवर कर रहा है, और उस एरिया को अगर हम 500 बार मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो हमारा क्या हो जाएगा, वो हमारा आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कर्व Surface Area मल्टीप्लाई 500। आपको समझ में आ जाना चाहिए। हम हमारा क्वेश्चन बोला है कि एक रोलर है, उसका ये रेडियस और हाइट दिया गया, हमसे पूछ रहा है कि ये 500 बार घूमता है ना, तो ये पूरा पूरा जो हम हमारा ये जो प्ले ग्राउंड है इसको कवर कर लेता है। तो सबसे पहले हम तो इसका एरिया निकालना है पूरा प्ले ग्राउंड का। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। सबसे पहले ये जो रोलर है वो एक बार में घूम के कितना एरिया कवर करेगा, तो इसका कर्व Surface Area मल्टीप्लाई 500 जो है वो हमारा निकल जाएगा। मैं आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन आपको मैं पूरा करके नहीं बताने वाला हूँ, आपको सिंपल सा ये जो जो भी फॉर्मूला है आपको फॉर्मूला यहाँ पे लगाने पड़ेंगे। तो ये जो हो गया वो हमारा 42 सेंटीमीटर हो गया, हाइट जो है वो हमारे कितना हो जाएगा 120 सेंटीमीटर। अब आपको मालूम है curve Surface Area of cylinder two pi R H, two के जगह टू, पाई के जगह बाईस बटा सात, आर के जगह हमारा बयालीस और हाइट के जगह 120। अब यहाँ पे आप देखिएगा कि ये जो क्वेश्चन है वो लगभग हमारा क्या हो चुका है, ये जो क्वेश्चन है वो हमारा लगभग बन चुका है। अब आप क्या कीजिएगा, इसको ये जो है वो सिक्स टाइम में कट कर देगा। अब आप क्या कीजिएगा, इस इसका जो कर्व Surface Area आएगा वो हमारा बहुत ही बड़ा नंबर आएगा। अब ये जो है वो हमारा क्या आ चुका है, curve surface area, curved surface area आ चुका है। एक बार घूमेगा तो ये क्या करेगा, इतना एरिया कवर करेगा। तो 500 बार घूमने के लिए क्या करेंगे, मल्टीप्लाई 500, क्या करेंगे, मल्टीप्लाई 500 करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, 500 बार घूमने पे इसका जो मतलब कि आंसर है वो हमारा आ जाएगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे हमारा एक क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। The diameter of a cone is 14 centimetre, diameter है कोन का 14 सेंटीमीटर, इसका जो स्लैंट हाइट है वो 9 सेंटीमीटर है। Find the area of its curved surface, तो इसके कर्व्ड Surface Area निकालना है। तो यहाँ पे आपको क्या करने पड़ेंगे, सबसे पहले आपको कर्व्ड Surface Area का फॉर्मूला हो याद रखना चाहिए। तो curved surface area, curved surface area of cone, तो कोन के कर्व्ड Surface Area क्या होता है, पाई आर एल। जब हमारे पास ये वाला हाइट यानी कि स्लैंट हाइट दिया गया है तो, तो पाई के जगह हम क्या करेंगे, बाईस बटा सात, आर के जगह, अब देखिए डायमीटर चौदह है तो रेडियस सात ही होगा ना, हाफ होगा इसका, और यहाँ पे नौ, सात सात कट गया तो ये हमारा कितना होगा ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई नाइन। अब ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई नाइन आप कीजिएगा तो यहाँ यहाँ पे क्या होगा अठारह, वन नाइन्टी एट जो है वो हमारा आंसर आ चुका है। बहुत ही ज़्यादा आसान था, आप इसको बना लेते हैं। अब यहाँ पे क्या कि दो सेकेंड, यहाँ पे आप क्या कीजिए, यहाँ पे सेंटीमीटर दिया गया है तो आप जो भी आपका मीट्रिक यूनिट दिया गया है आप उसको पुट कर सकते हैं। अब देखिए, अब हम आगे चलते हैं। अब ये जो क्वेश्चन था ना, आप इसको, मैं इस क्वेश्चन को आपको थोड़ा सा फील करवा देता हूँ। देखिए डायमीटर हमारा कितना था, डायमीटर जो टोटल डायमीटर था वो हमारा चौदह, तो रेडियस हमारा कितना था, तो सेवन सेंटीमीटर हो जाएगा। और ये जो आप देख रहे हैं ना स्लैंट हाइट हमारा कितना था, नौ सेंटीमीटर। तो फॉर्मूला आपको मालूम है कि कर्व Surface Area का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर एल, और एल का वैल्यू यहाँ पे दिया गया है। तो हम क्या करेंगे, पाई का वैल्यू आपको मालूम है बाईस बटा सात, आर के जगह सात और एल के जगह नौ। तो हम क्या किए, ये सारा चीज है वो हमारा बन चुका है। अब हम आगे चलते हैं। अब है आगे हमारा the radius of a cone is three centimetre and vertical height is इतना four centimetre, find the value of surface curve surface area. अब ये क्वेश्चन को आपको समझना पड़ेगा। रेडियस एक कोन का तीन सेंटीमीटर है, ये तीन सेंटीमीटर इस कोन का रेडियस हो गया, और इसका जो हाइट है, इसका जो वर्टिकल हाइट है वो चार सेंटीमीटर है। चार सेंटीमीटर इसका क्या है, वर्टिकल हाइट है। तो हमसे पूछ रहा है कि find the curve surface area. तो कर्व Surface Area निकालने के लिए क्या फॉर्मूला होता था, तो कोन का कर्व Surface Area निकालने का फॉर्मूला था पाई आर एल, लेकिन एल हमारे पास नहीं है, तो सबसे पहले हमें एल निकालना पड़ेगा। तो एल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है आपको मालूम है, R square plus H square. तो आर स्क्वायर कितना हो गया, तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर। तो तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो तीन का स्क्वायर हमारा हो जाएगा नौ प्लस सोलह, तो ये हमारा हो जाएगा रूट अंडर पच्चीस। तो रूट अंडर पच्चीस का वैल्यू कितना होगा, फाइव। तो एल जो है हमारा वो कितना हो चुका है, फाइव हो चुका है। तो यहाँ पे आप क्या कीजिएगा, पुट कर दीजिएगा। तो पाई की जगह बाईस सेवन, और यहाँ पे यहाँ पे देखिए रेडियस की जगह थ्री, और एल हमारा कितना आया है, तो एल जो है वो हमारा फाइव आया। तो जो भी आंसर होगा आप इसको लिख दीजिएगा। और ये जो मैं आपको बता दूं कि ये जो क्वेश्चन था ये आपका होमवर्क क्वेश्चन था, और इसका आंसर आपको कहाँ पे देना है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स में देना है। अब देखिए ये जो भी चीज़ मैं आपको अभी बताया हूँ ना, पूरा मैं डिस्क्रिप्टिव बेस से बताया हूँ, बहुत ही ज़्यादा डिस्क्रिप्शन दे के मैं आपको बताया हूँ। और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन थे जहाँ पे आपको कुछ फील करने थे, कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पे आपको फील भी करवाया हूँ कि किस तरह से ये जो क्वेश्चन है वो हमारा पूछ रहा है। अब यहाँ पे भी मैं आपको बता दूं कि कभी भी मटेरियल बनाने में कितना लग रहा है, वो कितना मटेरियल होल्ड कर लेगा या उसका कैपेसिटी क्या होगा, तो इन सारी चीज़ के लिए हम क्या करेंगे, वॉल्यूम निकालेंगे। तो ये तो यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं ये सारी चीज़ मैं आपको बहुत ही ज़्यादा डिटेल भी मैं समझाया हूँ। तो यहाँ पे हमारा chapter volume and surface area जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, यानी कि Volume and Surface Area के पार्ट थ्री में। पार्ट थ्री में मैं आपको बताऊंगा हेमिस्फीयर और स्फीयर के Volume and Surface Area के बारे में। तो अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे आपको एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, इस बटन को दबा दीजिए और बगल में आपको एक बेल आइकन दिख रहा होगा, इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए।